Hello friends, welcome to Dhiman Rajesh Dhiman YouTube channel and Facebook page. Friends, आज की वीडियो में हम trigonometry के कुछ क्वेश्चंस को प्रूव करना सीखेंगे। मैं इससे पहले भी trigonometry के ऊपर बहुत सारी वीडियोज बना चुका हूं। अगर आपकी कोई क्वेरी है, अगर आप किसी क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसका सॉल्यूशन चेक कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो इस क्वेश्चन के साथ।
क्वेश्चन है cos of 40 degree plus theta cos of 10 degree plus theta plus sine 40 degree plus theta sine 10 degree plus theta. तो हम इसको लेफ्ट हैंड साइड के बराबर रख लेते हैं और फिर यहाँ पर इसको ए के बराबर एज्यूम कर लेंगे 40 प्लस थीटा को, तो यहाँ भी ये ए के बराबर आएगा। एंड 10 प्लस थीटा को बी के बराबर मानेंगे तो यहाँ भी ये बी के बराबर हो जाएगा। अब इस सारे को जो लेफ्ट हैंड साइड है वो रिड्यूस हो जाएगी cos of A cos B plus sine, यहाँ से फिर ए साइन बी, तो यहाँ से cos A cos B plus sine A sine B ये बराबर होता है कोस ए माइनस बी, क्योंकि जब दोनों कोस की टर्म होती है और दोनों साइन की टर्म होती है तो फॉर्मूला यूज होता है cos of A minus B. हम यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड साइड है इसको लिखेंगे, फिर यहाँ से देखिए इस फॉर्मूले के हिसाब से कोस ए, ए मिलेगा हमें 40 डिग्री प्लस थीटा और बी माइनस के साथ 10 डिग्री प्लस थीटा, लेकिन माइनस से मल्टीप्लाई करने के बाद ये थीटा माइनस हो जाएगा, ये थीटा ये थीटा खत्म हो जाएगा। तो हमें यहाँ पर मिलेगा cos of 40 degree minus 10 degree 30 degree, और कोस 30 की वैल्यू हमें पता है अंडर रूट थ्री बाई टू, और यही हमारी राइट हैंड साइड है, इसी को हमने प्रूव करना है। ये देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है sine of n plus one x into sine of n plus two x plus cos of n plus one x plus cos of n plus two into x, ये हमने प्रूव करना है कोस एक्स के बराबर। तो देखिए यहाँ इसको जो n plus one into x है इसको हम एज्यूम कर लेते हैं ए के बराबर, and n plus two x ये हम एज्यूम कर लेंगे बी के बराबर। तो हमारी ये लेफ्ट हैंड साइड इसको एज्यूम करेंगे, ये रिड्यूस हो जाएगी साइन, यहाँ से ये देखिए ए के बराबर हमने एज्यूम किया है। यहाँ देखिए क्यों हमने ऐसा किया, क्योंकि यहाँ पर दो टर्म साइन की है, साइन और ये भी साइन, ये दो कोस की है। तो देखिए यहाँ से मिलेगा साइन ए इंटू साइन, ये है हमने बी के बराबर अज्यूम किया इसको, फिर प्लस कोस ये देखिए ये ए के बराबर ही है इंटू कोस और ये टर्म बी के बराबर है, और हमने फॉर्मूला याद किया हुआ है कोस ए, इसको हम इस टर्म को पहले लिख लेते हैं cos A cos B plus sine A sine B, और ये फॉर्मूला हमें याद है cos A cos B plus sine A sine B, ये बराबर होता है जब यहाँ पर प्लस है तो बीच में माइनस, दोनों एंगल का डिफरेंस ए माइनस बी। अब हम यहाँ से ए की वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ से बी की वैल्यू पुट कर देंगे, तो हमारी लेफ्ट हैंड साइड रिड्यूस हो जाएगी। कोस ऑफ ए की वैल्यू देखिए n plus one x, B की value n plus two x. अब इसको हमने सिंप्लीफाई करना है, तो यहां से क्या मिलेगा, x कॉमन आएगा, n plus one minus n minus two, ऐसे x हमने कॉमन ले लिया इन दोनों टर्म से। तो देखिए ये n ये n खत्म हो गया और हमें यहां से मिला कोस ऑफ माइनस टू, यहां से यहां से प्लस वन, मतलब माइनस वन एक्स। अब एक्चुअल में ये लिखा जा सकता है माइनस एक्स, और एक फॉर्मूला है हमारे पास कोस ऑफ माइनस थीटा, ये होता है प्लस कोस थीटा। क्यों? क्योंकि देखिए एंगल माइनस है तो ऐसे चलेगा क्लॉकवाइज, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस पॉजिटिव होता है इसलिए ये पॉजिटिव रहेगा। तो हमें यहाँ से इसकी वैल्यू मिलेगी कोस एक्स, और देखिए यही हमने प्रूव करना है हमारे right hand side cos x, ये हमने प्रूव करना है cos pi by four minus x, cos pi by four minus y minus sine pi by four minus x, sine pi by four minus y, sine of x minus y के बराबर प्रूव करना है। तो हम इसको लेफ्ट हैंड साइड के बराबर रख लेते हैं। अब देखिए अगर हम pi by four minus x को ए के बराबर एज्यूम करें and pi by four minus B को बी के बराबर एज्यूम करें, तो ये सारे के सारे टर्म किसके बराबर हो जाएगी, देखिए cos A cos B minus sine, ये भी यहाँ पर ए के बराबर हो जाएगा और ये बी के बराबर, तो यहाँ से साइन ए आगे साइन बी, और ये फॉर्मूला हमें याद है cos A cos B minus sine A sine B, ये होता है cos of A plus B. हम यहाँ पर ए और बी की वैल्यू पुट कर देंगे तो यहाँ पर हमें लेफ्ट हैंड साइड मिलेगी फिर इसी हिसाब से कोस ए की वैल्यू, ए की वैल्यू है यहाँ से pi by four minus x, और बी, बी की वैल्यू है pi by four minus y। अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो ये मिलेगा pi by four plus pi by four pi by two minus, यहाँ से माइनस कॉमन ले लिया और यहाँ से तो हमें मिला pi by two minus x plus y. और हमें पता है कोस ऑफ 90 माइनस थीटा ये होता है साइन थीटा के बराबर, क्योंकि एंगल फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव होते हैं और 90 के लिए टी रेशो चेंज हो जाती है। तो यहाँ से हमें मिलेगा साइन, जो एंगल है यहाँ पर x plus y, x plus y, और देखिए यही हमने प्रूव करना था, साइन एक्स प्लस वाई हमारी राइट हैंड साइड। हमारा अगला क्वेश्चन है sine of 40 degree plus theta cos of 10 degree plus theta minus cos of 40 degree plus theta sine 10 degree plus theta. ये हमने प्रूव करना है वन बाई टू के बराबर। तो सबसे पहले हम इसको लेफ्ट हैंड साइड के बराबर लिख लेते हैं। अब इसको हमने स्टडी करना है। देखिए यहाँ पर साइन है, यहाँ कोस है, यहाँ कोस है, यहाँ साइन है, बीच में माइनस है। और जब हम एंगल को देखेंगे, यहाँ पर ये एंगल और यहाँ पर ये सेम एंगल है, यहाँ पर भी ये एंगल और यहाँ पर यही एंगल है। मतलब इस एंगल को अगर हम ए मान लें, इसको बी मान लें, तो यहाँ से फिर ए एंगल है, यहाँ पर बी एंगल है। तो हम ऐसा ही करेंगे, क्योंकि ये फॉर्मूला फिर रिड्यूस हो जाएगा। क्या करेंगे, putting A is equal to 40 degree plus theta and B is equal to 10 degree plus theta. तो हमारी लेफ्ट हैंड साइड रिड्यूस होके लिखी जाएगी साइन यहाँ से ए कोस यहाँ B minus cos A sine B. अब इसको अगर हम ध्यान से देखेंगे तो देखिए ये फॉर्मूला है हमारे पास sine A cos B minus cos A sine B, sine of A minus B. जब ये ए माइनस बी है तो यहाँ से फिर से हम ए की वैल्यू और बी की वैल्यू पुट कर देंगे। ए की वैल्यू आएगी 40 डिग्री प्लस थीटा, बी की वैल्यू 10 डिग्री प्लस थीटा। जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये मिलेगा हमें sine 40 degree plus theta minus 10 degree minus theta. अब देखिए यहाँ से ये थीटा और ये थीटा कैंसिल हो जाएगा, हमें मिलेगा sine 40 degree minus 10 degree थर्टी डिग्री, और थर्टी की वैल्यू हमें पता है वन बाई टू के बराबर, और यही हमने प्रूव करना है हाफ के बराबर, तो ये आ जाएगा राइट हैंड साइड। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने trigonometry के कुछ क्वेश्चंस को प्रूव किया। मुझे पूरी उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ आ गए होंगे और वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अगर आपने ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देखा है तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। धन्यवाद।